विमान वाहक पोत किसी भी देश की सैन्य ताकत का प्रतीक होते हैं। आमतौर पर ये दुश्मन के तटों के पास खड़े होकर उनके लिए सीधा खतरा पैदा करते हैं, लेकिन पनडुब्बी का उद्देश्य समुद्र के नीचे छिपकर दुश्मन की निगरानी करना है और आवश्यकता पड़ने पर उन पर हमला भी करना है। भारत के सामरिक हितों की सुरक्षा में हमारी नौसेना पनडुब्बियों की भूमिका महत्वपूर्ण है। वर्तमान में भारत के पास सत्रह पनडुब्बियां हैं। इनमें से सबसे उल्लेखनीय है दो हज़ार सोलह में कमीशन हुई परमाणु पनडुब्बी I N S Arihant. I N S Arihant की निर्माण लागत चार हजार करोड़ रुपए की है, लेकिन परियोजना की कुल लागत नब्बे हजार करोड़ रुपए है। यह भारत की अब तक की सबसे महंगी रक्षा परियोजना है। इस वीडियो में हम I N S Arihant की प्रासंगिकता के बारे में जानेंगे और यह भी जानेंगे कि भारत ने इस परियोजना पर भारी रकम क्यों खर्च की है। अपनी स्वतंत्रता के बाद से भारत ने सोवियत संघ, फ्रांस और जर्मनी से कई पनडुब्बियों को अपने नौसेना को मजबूत बनाने के उद्देश्य से खरीदा है, लेकिन ये सभी पारंपरिक डीजल पनडुब्बी थी। भारत के लिए परमाणु पनडुब्बियों का महत्व उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाक युद्ध के साथ स्पष्ट हो गया था। जब भारत और पाकिस्तान पूर्वी पाकिस्तान के घटनाक्रमों के आधार पर युद्ध में गए तो चीन और अमेरिका और ब्रिटेन सहित पश्चिमी शक्तियां पाकिस्तान के साथ खड़े हुए, मगर जरा सी भी आंच न आई। पाकिस्तान जो युद्ध हार चुका था, भारत की बढ़त को रोकने के लिए अमेरिकी मदद का अनुरोध कर रहा था। इसके बाद अमेरिकी राष्ट्रपति रिचर्ड निक्सन ने भारत के लिए खतरे के रूप में बंगाल की खाड़ी के लिए यू एस एस एंटरप्राइजेस के नेतृत्व में सातवीं फ्लीट भेजी। क्या उनके ईंट से ईंट बजाना हम नहीं जानते? सोवियत संघ यह महसूस करते हुए भारत की सहायता के लिए आगे आया, अतः एक एक ग्यारह बन गया। उन्होंने अपनी एंटी शिप मिसाइलों से लैस एक परमाणु पनडुब्बी को बंगाल के तट पर भेज दिया और अमेरिकी नौसेना को बढ़त से रोक दिया। सोवियत रक्षा में परमाणु शक्ति के उपयोग ने भारतीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और भारतीय नेतृत्व को प्रभावित किया। युद्ध के बाद भारत ने परमाणु हथियार और परमाणु पनडुब्बी हासिल करने की कोशिश शुरू कर दी। दरअसल वह तो उल्टी गंगा बहाने के काम के जैसा था। फिर उन्नीस सौ चौहत्तर में पोखरण में परमाणु परीक्षण के साथ भारत एक परमाणु शक्ति बन गया। उन्नीस सौ नब्बे के दशक की शुरुआत में भारत ने स्वदेशी परमाणु पनडुब्बियों का विकास शुरू किया, लेकिन पनडुब्बी में फिट करने के लिए परमाणु रिएक्टर को सरल बनाना बेहद जटिल था। इसके कारण भारतीय वैज्ञानिकों को रिएक्टर को डिजाइन करने में कई चुनौतियों का सामना भी करना पड़ा। तिरासी मेगावाट परमाणु रिएक्टर का प्रोटोटाइप तब भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र ने रूस के परमाणु डिजाइन ब्यूरो की मदद से विकसित किया था। आगे के परीक्षणों के बाद इस डिजाइन के रिएक्टर अरिहंत के साथ स्थापित किए गए।
हालांकि अरिहंत का डिजाइन रूस के अकुला क्लास टू पर आधारित था। इसे स्थानीय स्तर पर संशोधित और निर्मित किया गया है। निजी कंपनियां एल एंड टी और टाटा पावर अरिहंत के कई प्रमुख घटकों के विकास में भागीदार हैं। अरिहंत का निर्माण दो हज़ार नौ में पूरा हो गया था, लेकिन कठोर परिश्रम के बाद दो हज़ार सोलह में भारतीय नौसेना द्वारा कमीशन किया गया था। भारतीय नौसेना के पास आज चौदह डीजल संचालित पारंपरिक पनडुब्बियां और दो परमाणु पनडुब्बियां हैं। इनमें से हमारी पारंपरिक पनडुब्बियां तीन वर्गों में हैं: सिंधुघोष, शिशुमार और कैलवरी। इन पनडुब्बियों के पास समुद्र के नीचे जलमग्न होने का सीमित समय होता है, क्योंकि उन्हें बैटरी रिचार्ज करने के लिए समुद्र तट पर आना पड़ता है। एक बार जब वे समुद्र की सतह पर पहुंच जाते हैं तो वे उन्हें दुश्मन द्वारा सीधे या जासूसी उपग्रहों के माध्यम से पता लगाया जा सकता है। इस प्रकार की गोपनीयता खो जाती है। लेकिन एक परमाणु पनडुब्बी समुद्र की सतह पर आए बिना ही पच्चीस साल तक काम कर सकती है। परमाणु पनडुब्बी को केवल नाविकों की शिफ्ट के लिए और उन्हें अपनी जरूरत का भोजन जमा करने के लिए ही किनारे पर आना पड़ता है। वे दुश्मन को जाने बिना ही लगातार तीन महीने तक अपने क्षेत्र में काम कर सकते हैं। I N S चक्र और I N S Arihant ऐसे दो परमाणु पनडुब्बी हैं जो भारतीय नौसेना की सेवा में हैं। इसके अलावा अरिहंत क्लास का अरिघाट का निर्माण पूरा हो चुका है और अन्य दो निर्माणाधीन हैं। एक सौ ग्यारह मीटर की लंबाई के साथ ग्यारह मीटर की चौड़ाई, पंद्रह मीटर की ऊंचाई और छह हज़ार टन के डिस्प्लेसमेंट के साथ I N S Arihant प्रति घंटे चवालीस किलोमीटर की गति तक पहुंच सकता है। अरिहंत के आगमन के साथ भारत का परमाणु परीक्षण पूरा हुआ। भारत के पास पहली बार परमाणु हथियारों का उपयोग न करने और केवल आत्मरक्षा के लिए परमाणु हथियारों का उपयोग करने की घोषित नीति है, लेकिन इस नीति को भारत और उसके परमाणु हथियारों की कमजोरी के रूप में देखा जाता है और भारत को अपने परमाणु हथियारों से मुक्त करना स्वाभाविक हो सकता है। यह संदेश देना अनिवार्य है कि दुश्मन राष्ट्र इस तरह के अत्याचार में परिपक्व हो जाते हैं, उनके हमले की एक उचित प्रतिक्रिया किसी भी मामले में आगामी होगी। यहाँ तक कि अगर बैलिस्टिक मिसाइलों और विमानों को जमीन पर दुश्मन के अचानक हमले से नष्ट कर दिया जाए तो उनके लिए समुद्र के नीचे परमाणु पनडुब्बी को निशाना बनाना आसान नहीं होगा। अरिहंत के सटीक स्थान को निर्धारित करना दुश्मनों के लिए बेहद मुश्किल है, क्योंकि यह लगातार यात्रा में है। ऐसी स्थिति में दुश्मन पर परमाणु बैलिस्टिक मिसाइल दागी जा सकती है। अरिहंत का मुख्य हथियार वर्तमान में सागरिका पनडुब्बी बैलिस्टिक मिसाइल है, जिसकी रेंज साढ़े सात सौ किलोमीटर है। हालांकि साढ़े तीन हजार किलोमीटर की रेंज वाली के फोर मिसाइल विकास के अंतिम चरण में है। इसके अलावा डी आर डी ओ पाँच सौ किलोमीटर और छह हज़ार किलोमीटर की रेंज के साथ क्रमशः K five K six missile विकसित कर रहा है।
इन सभी मिसाइलों का अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में परीक्षण किया जा रहा है, लेकिन प्रभावी रक्षा के लिए कम से कम चार परमाणु बैलिस्टिक पनडुब्बियों की आवश्यकता होती है। दो अपग्रेडेड या मरम्मत की प्रक्रिया में हैं, लेकिन अन्य दो हमेशा गश्त और बैकअप के लिए उपलब्ध हैं। सभी अरिहंत श्रेणी की पनडुब्बियां भारतीय नौसेना के शिपयार्ड द्वारा विशाखापट्टनम में निर्मित की जाती है। भारत की योजना बंगाल की खाड़ी में सभी कमीशन की गई पनडुब्बियों को तैनात करने की है। यह न केवल भारत के पारंपरिक शत्रु को प्रभावी रूप से लक्षित करेगा, बल्कि यदि आवश्यक हो तो मलक्का के सामरिक जल डमरू मध्य पर प्रतिबंध भी लगाएगा। इसके अलावा विशाखापट्टनम के पास रामपिली में एक भारतीय पनडुब्बी का निर्माण किया जा रहा है। ऐसे भूमिगत कक्षों में पनडुब्बी जासूसी उपग्रह के लिए किसी भी दुर्घटना की निगरानी या नष्ट करना आसान नहीं है। भारत आज अरिहंत श्रेणी की पनडुब्बियों के निर्माण की तैयारी कर रहा है। इन पनडुब्बियों के चालू होने से जो मौजूदा परमाणु पनडुब्बियों के आकार और शक्ति से दोगुनी है, भारत का परमाणु परीक्षण और भी मजबूत होगा। इस परियोजना को भारी लागत पर लागू करने के पीछे भारत के स्पष्ट उद्देश्य हैं। भारत को न केवल स्थानीय रूप से इन पनडुब्बियों का निर्माण करना है, बल्कि उनका रखरखाव तथा दुश्मन के चालों पर प्रभावी तैनाती भी सुनिश्चित करना है। परियोजना की सभी गतिविधियां बंगाल की खाड़ी पर केंद्रित है। भारत के संदेश से स्पष्ट है कि अब से कोई भारत को गाजर मूली मत समझना।